हेलो दोस्तों, Notify Knowledge में आपका स्वागत है। और फ्रेंड, आज हम लोग बात करने वाले हैं UP Scholarship 2023-24 के बारे में। फ्रेंड, जैसा कि आप लोग को पता है, बहुत सारे छात्रों का जो फॉर्म है उनके फॉर्म को सस्पेक्ट लिस्ट में डाल दिया गया था। तो क्या उन सभी छात्रों का जिनका सस्पेक्ट लिस्ट में डाला गया था, जिनके करेंट स्टेटस में कुछ सस्पेक्ट रीजन शो कर रहे हैं, क्या उनके फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा? यहाँ पे एक नोटिस निकाली गई है। नोटिस के माध्यम से क्या बताया गया है, सारी जानकारी आपको इस एक वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। चाहे आप लोग फ्रेश होंगे, चाहे रिन्यूअल होंगे, चाहे pre matric, post matric inter, post matric other than inter के कैंडिडेट होंगे, चाहे आप लोग जो है यहाँ पे general, OBC, SC, ST, minority किसी भी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, आप लोग के लिए बहुत ही बड़ी सूचना है। सूचना में क्या बताया गया है, सारी जानकारी आपको इस एक वीडियो में मिल जाएगी। अगर आप लोग नए होंगे या फिर मेरे चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो फ्रेंड, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि सत्यापित नहीं किया गया वाला रीजन यहाँ पे शो कर रहा है। अब इसको लेके छात्र बहुत ज्यादा परेशान है कि सर हमारे जो फॉर्म में है अभी सत्यापित नहीं किया गया वाला रीजन शो कर रहा है, क्या इस वजह से हमारे फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा? मैं आपको यहाँ पे एक चीज दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे आप लोग जो है ऊपर देख सकते हैं लास्ट का फाइव डिजिट जो है यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर zero one three four five, ठीक है ना। अब ये जो है पहले का करेंट स्टेटस है, मैंने यहाँ पे लॉग इन किया था और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि सत्यापित नहीं किया गया वाला रीजन शो कर रहा था, बट यहाँ पे मैंने आज के डेट में यहाँ पे देखा तो यहाँ पे आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूं। अब फ्रेंड यहाँ पे आप लोग जो है लास्ट का डिजिट देख सकते हैं वन थ्री फोर फाइव और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि सत्यापित किया गया, ठीक है ना। ये वाला रीजन शो कर यानी कि इनके फॉर्म को जो है एनआईसी द्वारा सत्यापित कर दिया गया है। अब देखिए जिन भी छात्रों में सत्यापित नहीं किया गया वाला रीजन शो कर रहा है, देखिए मतलब आप लोग जो है अपने एंड से कुछ भी यहाँ पे नहीं कर सकते ना, तो आपके बस की बात है कि आप लोग जो है अपने तरीके से यहाँ पे सत्यापित करा पाएं। अब जिन भी छात्रों में यहाँ पे सत्यापित नहीं किया गया वाला रीजन शो कर रहा है उनको परेशान होने की आवश्यकता नहीं। ये जो सत्यापन है ये एनआईसी और मतलब यूनिवर्सिटी के द्वारा यहाँ पे होता है, ठीक है ना। तो क्या होता है, जैसे यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी जो है आपकी मान्यता यानी कि संस्था जो है जिस मतलब कॉलेज में आप लोग पढ़ाई कर रहे हैं, मतलब वो मान्यता है कि नहीं, कहीं वो तो ब्लैक लिस्टेड है कि नहीं है, मतलब ये सब उसकी जांच जो है एनआईसी करती है। आपका पाठ्यक्रम, आपका जो है वर्ष है, आप जो है वास्तविक मतलब एक्चुअल छात्र है कि नहीं है, आप मतलब एक्चुअली में एडमिशन कराए हुए हैं या फिर नहीं है, ये सब जो जांच है एनआईसी करती है। एनआईसी किसके माध्यम से करती है, मतलब यूनिवर्सिटी के माध्यम से करती है। यूनिवर्सिटी जो है अपना डाटा एनआईसी को देती है और एनआईसी जो है ये सब चीज की जांच करती है। तो जिन भी छात्रों में सत्यापित नहीं किया गया वाला रीजन शो करे, आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपका जो है यहाँ पे संस्था ब्लैक लिस्टेड नहीं है, आपने जो अपना पाठ्यक्रम है एडमिशन करा है, आपका पाठ्यक्रम का वर्ष है, आपने यहाँ पे रियली में एडमिशन कराया हुआ है, तो आपका जो है यहाँ पे रिजेक्ट नहीं होगा, आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आने वाले समय में सभी छात्रों का फॉर्म जो है यहाँ पे सत्यापित कर दिया जाएगा। मे बी यहाँ पे लास्ट फरवरी आते आते आप सभी छात्रों का फॉर्म जो है यहाँ पे सत्यापित कर दिया जाएगा। तो जिनके भी करेंट स्टेटस में लॉगिन आईडी पे सत्यापित नहीं किया गया हुआ, मतलब रीजन शो कर रहा है, तो आपको इसको लेकर भयभीत नहीं होना है, चिंतित नहीं होना है, परेशान नहीं होना है। आप लोग वेट कीजिए, सब्र कीजिए, आने वाले समय में आप लोग का फॉर्म जो है यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सत्यापित कर दिया जाएगा, ठीक है। बट फ्रेंड अगर आपके यहाँ पे करंट स्टेटस में लॉगिन आईडी पे ब्लॉक दिखाई दे रहा है कि आपके फॉर्म को जो है यहाँ पे ब्लॉक कर दिया गया है, तो आपको जो है अपने समाज कल्याण विभाग और अपने कॉलेज में विजिट करना है और वहां से जो है अपना ये स्टेटस यानी कि लॉगिन आईडी वाला दिखाना है और उनसे वहां पे इंक्वायरी करा के उनको सत्यापित करा लेना है। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है कि अनुसूचित जाति, ठीक है, अनुसूचित जाति सामान्य वर्ग पूर्व दशम दशमोत्तर छात्रवृत्ति वर्ष 2023-24 योजना के अंतर्गत आवश्यक सूचना। अब यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है कि पूर्व दशम यानी कि प्री मैट्रिक, दशमोत्तर यानी पोस्ट मैट्रिक, और यहाँ पे देखिए post matric inter, post matric other than inter वाले छात्रों के लिए, यानी कि ये सभी छात्रों के लिए यहाँ पे बताया गया है। तो आप लोग इसको देख के मत परेशान होइएगा कि ये सिर्फ मतलब अनुसूचित जनजाति वाले छात्रों के लिए है या फिर सामान्य वर्ग के छात्रों के लिए। यहाँ पे सभी छात्र ए टू जेड जितने भी कास्ट से बिलोंग करते होंगे, ये जो नोटिस निकाला गया है सभी छात्रों के लिए था। मैं यहाँ पे आपको बता दूं, यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, अगर आपको यहाँ पे दिखाई नहीं दिए रहा होगा क्लियर, मतलब ये जो पीडीएफ है यहाँ पे क्लियर नहीं है, बट आपको मैं पढ़ के यहाँ पे बताने की कोशिश करता हूँ और आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है कि त्रुटिपूर्ण आवेदन का कारण, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखिए कि लिखा हुआ है कि high school, high school board data match with UP board, ICSE board database enrolment number mark not match with university uploaded data, ठीक है ना। ये वाला रीजन अगर आपके करंट स्टेटस में शो कर रहा होगा, या तो यहाँ पे आप लोग जो है सेकंड नंबर पे आप लोग देखेंगे लिखा हुआ है कि डुप्लीकेट, ठीक है ना, duplicate income certificate enrolment number mark not matched with university upload data. Third number पे black enrolment renewal student, black enrolment renewal student. और फोर्थ नंबर पे आप लोग देखेंगे कि applied for ITI course more than six year gap from high school, passing year enrolment number mark not matched with university uploaded data, ये वाला रीजन शो कर रहा है। या फिर फाइव नंबर पे आप लोग देख सकते हैं कि पास या फिर promoted number less than thirty thirty three percentage applicant where institute mark is same as student. अब फ्रेंड यहाँ पे आप लोग छह नंबर पे देख सकते हैं कि attendance percentage less than 75% applied for ITI course more than six year gap from high school passing year. सात नंबर पे क्या कहा गया है कि डुप्लीकेट मोबाइल या फिर फोन नंबर। एट नंबर पे क्या बताया गया है कि डुप्लीकेट इनकम या फिर कास्ट सर्टिफिकेट। नौ नंबर पे बताया गया है कि सस्पेक्टेड एज या तो suspend due to non counselling data in In college where course affiliated by AKTU and BTE suspected non counselling detail in private college. यहाँ पे 10 नंबर पे क्या बताया गया है कि काउंसलिंग डिटेल मिसमैच और 11 नंबर पे और अन्य प्रकार के त्रुटि में, मतलब यहाँ पे देखिए जितने भी करंट स्टेटस में त्रुटि यानी कि सस्पेक्ट डाटा शो करा था, यहाँ पे उसका पूरा का पूरा लिस्ट मतलब जारी कर दिया गया है और बता दिया गया है कि अगर इसके अलावा भी आपका करंट स्टेटस में कुछ रीजन शो कर रहा है तो यहाँ पे आपको क्या करने की आवश्यकता थी। तो फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि क्रमशः एक से लेकर ग्यारह के संबंध में समस्त छात्र छात्राएँ संबंधित शिक्षण संस्था में संपर्क स्थापित कर अपनी लॉगिन से त्रुटिपूर्ण डाटा से संबंधित समस्त सुधार को पूर्ण करते हुए आवेदन की हार्ड कॉपी पुनः अपनी शिक्षण संस्था में अनिवार्य रूप से 15 फरवरी 2024 तक जमा करना सुनिश्चित कर दे। जैसा कि आप लोग को पता है कि यहाँ पे जो है आप लोग का जो करेक्शन पोर्टल है यहाँ पे 12 फरवरी से लेकर 15 फरवरी के बीच में ओपन किया गया था और हार्ड कॉपी जो है कॉलेज में जमा कराने का जो लास्ट डेट है यहाँ पे 17 फरवरी बताया गया था। अब यहाँ पे देखिए जो डेट है यहाँ पे एंड हो चुका है और नोटिस भी मैं आपको बता दूं, ये जो नोटिस जारी किया गया है समाज कल्याण विभाग के द्वारा, ये लेट को जारी ही किया गया है, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे यही बताया गया है कि जिनके भी करंट स्टेटस में कुछ मतलब सस्पेक्ट डाटा शो कर रहा था उनको अपने आवेदन पत्र में त्रुटिपूर्ण जो है उसको जांच कर लेना है और उनको वहां पे जो है करेक्शन करके अपनी हार्ड कॉपी जो है कॉलेज में जमा करा देना है, ठीक है। और फ्रेंड यहाँ पे कहा गया है कि तक जमा कराने सुनिश्चित करे, तदोपरांत शिक्षण संस्था द्वारा आवे आपके आवेदन आवेदन को पात्रता की श्रेणी में होने पर अग्रिम कार्रवाई हेतु नियमानुसार पुनः अग्रसारित किया जाना, जिसके बाद ही आवेदन पर कार्रवाई मतलब संभव होगी। यहाँ पे यही बताया गया कि आप जब अपना फॉर्म जो है करेक्शन वाला फॉर्म कॉलेज में जमा कराएंगे तो कॉलेज जो है उसका पुनः जांच करेगा और उसके बाद जो है आपके फॉर्म को फॉरवर्ड करेगा। अब फ्रेंड यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इसके अतिरिक्त इस विषय में छात्र छात्रा कार्यालय में संपर्क न करें ताकि डाटा अग्रसारण के कार्य में कोई बाधा उत्पन्न ना हो, ठीक है ना। और अधिक जानकारी के लिए आप, मतलब आप छात्रवृत्ति हेल्पलाइन नंबर, यहाँ पे आपको जो है हेल्पलाइन नंबर दिया होगा, इस पे आप लोग संपर्क कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे जो है छात्रों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पे यही बताया गया है कि अगर आपके करेंट स्टेटस में कुछ प्रॉब्लम है, कुछ त्रुटियां हैं, आपने अपने फॉर्म को यहाँ पे फिल करते समय कुछ गलत फिल कर दिया गया मतलब कर दिया होगा, तो आप जो है अपने फॉर्म को करेक्शन करके हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा कराइए। कॉलेज में जमा कराते समय आपका जो फॉर्म है कॉलेज यहाँ पे जांच करेगा, जांच करने जांच करने के बाद आपका फॉर्म जो है कॉलेज यहाँ पे फॉरवर्ड करेगा। इसमें कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं है। दिक्कत कहाँ पे आ रही है उसको भी आपको हम बताने वाले हैं। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे क्या कहा गया है कि जिन छात्रों के त्रुटि संबंधित मैसेज में शिक्षण संस्था से परामर्श पश्चात अन्य कुछ भी एडिट करने के लिए न हो या छात्रों को लगता है कि उनके द्वारा भरी गई सभी डिटेल सही है तो अविलंब तुरंत अपने ही आवेदन की हार्ड कॉपी हार्ड कॉपी पुनः अपनी शिक्षण संस्था में 15 फरवरी 2024 तक अनिवार्य रूप से जमा कर दे। आपकी शिक्षण संस्था से पुनः आपका आवेदन अग्रसारित होने पर ही अग्रिम कार्यवाही की जाएगी। अब ये जो है यहाँ पे इसको लेके छात्र जो है टेलीग्राम चैनल पे कमेंट सेक्शन में बहुत ज्यादा परेशान हो रहे थे कि सर जो यहाँ पे बताया गया है कि अगर आपके मतलब मोबाइल पे मैसेज आया हो या तो आपके फॉर्म में कुछ भी यहाँ पे प्रॉब्लम ना हो तो आपको क्या करना है कि आपको अपनी हार्ड कॉपी को कॉलेज में जमा कराना है और उसको जो है 15 फरवरी या फिर 17 फरवरी तक फॉरवर्ड कराना है। तो फ्रेंड इसको लेके छात्र बहुत ज्यादा परेशान हो रहे थे कि कहीं हमारा फॉर्म जो है यहाँ पे रिजेक्ट ना हो जाए। समाज कल्याण विभाग के नोटिस के अकॉर्डिंग तो फॉर्म जो है जिनका गलत भी नहीं था उनको जो है हार्ड कॉपी और जितने भी डॉक्यूमेंट थे रिक्वायर्ड थे उसकी संकलन करा के हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा करानी थी। हमने तो नहीं की, क्या हमारे फॉर्म को रिजेक्ट कर दिया जाएगा? मैं यहाँ पे आपको बता दूं ये नोटिस में क्या बताया गया है, क्या कहा जा रहा है, आपको इसको मतलब इसको लेके परेशान नहीं होना है। देखिए मैं मतलब समाज कल्याण विभाग से बड़ा नहीं हूं, बट मैं यहाँ पे आपको जो है ऑथेंटिक और सही जानकारी प्रोवाइड करता हूं। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग का फॉर्म में कुछ भी गलती नहीं थी, आपके मोबाइल पे मैसेज भी आया था, आपका करंट स्टेटस सस्पेक्ट लिस्ट में भी डाला गया था और आपने अपनी हार्ड कॉपी को कॉलेज में जमा भी नहीं कराया था, तो आप सभी छात्रों को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। किसी भी छात्र का फॉर्म जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा रिजेक्ट नहीं होने वाला है, मैं इस बात की आपको गारंटी देता हूं, ठीक है। और फ्रेंड मैं यहाँ पे आपको जो है थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लीजिए अगर आप लोग जो है अपने फॉर्म में कुछ करेक्शन नहीं किए हुए हैं तो हार्ड कॉपी आप कॉलेज में जमा करा के क्या करेंगे? कॉलेज आपके फॉर्म को फॉरवर्ड ही नहीं कर सकता। फॉरवर्ड करने का कंडीशन एक ही है, जब तक आप लोग अपने फॉर्म में कुछ करेक्शन नहीं करेंगे और करेक्शन करते समय आप लोग जो है अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट नहीं करेंगे, तब तक आप लोग का फॉर्म जो है पुनः कॉलेज के माध्यम से अग्रसरण यानी कि फॉरवर्ड नहीं हो सकता। अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि हम जो है अपने फॉर्म में करेक्शन नहीं किए हुए हैं और कॉलेज हमारे फॉर्म को फॉरवर्ड कर दे, तो ये इम्पॉसिबल है। मतलब कॉलेज से फॉर्म फॉरवर्ड तभी हो सकता है या तो आप लोग जब अपना फॉर्म जो है फिल कर रहे होंगे, यानी कि जब स्टार्टिंग में फॉर्म जो है फिल होता है, जब आप लोग अपना फॉर्म फिल करेंगे उसके बाद कॉलेज आपके फॉर्म को फॉरवर्ड करेगा। और सेकंड कंडीशन ये होता है, अगर आपके फॉर्म में कुछ त्रुटियां हैं, कुछ गलतियां हैं, अगर गलतियां नहीं भी हैं, अगर आप लोगों ने अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिया है, यानी कि करेक्शन पोर्टल ओपन करके अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट कर दिया है, तो उस कंडीशन में आप लोग जो है अपनी हार्ड कॉपी कॉलेज में जमा कराते हैं और कॉलेज जो है आपके फॉर्म को फॉरवर्ड कराता है। बट अगर आपने अपने फॉर्म को फाइनल सबमिट नहीं किया है और यहाँ पे करेक्शन नहीं किया है तो आप लोग का फॉर्म जो है कॉलेज फॉरवर्ड नहीं कर सकता। हाँ, अगर टेम्परेरी के तौर पे, अगर कुछ एविडेंस के तौर पे अगर ये कॉलेज वाले होते हैं कि आपको जो है अपना फॉर्म जो है यहाँ पे जमा कराते हैं, बट मैं आपको यहाँ पे बता दूं, जितने भी अधिकतर कॉलेज या फिर इंस्टीट्यूट या यूनिवर्सिटी होती है तो आपको यहाँ पे दो प्रति मांगती है, ठीक है ना। बोलते हैं कि आप जो है अपनी दो प्रति में अपना डॉक्यूमेंट यहाँ पे जमा करें। तो बहुत सारे कॉलेज ऐसे होते हैं दो प्रति में अपना जमा कराते हैं एक प्रति जो है यहाँ पे समाज कल्याण विभाग को सौंपा जाता है और एक प्रति जो है कॉलेज अपने पास एविडेंस के रूप में रखता है। तो इसलिए किसी भी छात्र को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपके फॉर्म में कुछ भी गलतियां नहीं थी, आप लोगों ने अपने फॉर्म में करेक्शन नहीं किया होगा और आपने अपनी हार्ड कॉपी को कॉलेज में जमा नहीं कराई होगी, उन सभी छात्रों को परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। आने वाले समय में यहाँ पे लास्ट वीक ऑफ फरवरी तक आप लोग का फॉर्म जो है समाज कल्याण विभाग के द्वारा यहाँ पे वेरीफाइड कर दिया जाएगा, चाहे आपके करेंट स्टेटस में कुछ भी डाटा यहाँ पे शो कर रहा होगा। ओके, तो फ्रेंड ये रही कंप्लीट जानकारी। मैं भी आपको जानकारी हेल्पफुल लगी होगी, वीडियो पसंद आई होगी। इसके अलावा कुछ डाउट हो, कुछ प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिएगा। वीडियो पसंद आई होगी लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। फ्रेंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and keep watching.